तो आज हम बात करने वाले हैं एक्सियो पे लेटर की लिमिट बैंक में ट्रांसफर करने की, जो कि इस वीडियो में गाइस मैं आप लोगों के लिए एक ऐसी एप्लीकेशन लेके आया हूं जिसकी मदद से इंस्टेंट आप लोग अपने एक्सियो पे लेटर के लिमिट बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो। तो अगर आपको रिक्वायरमेंट है, आप भी अपने एक्सियो पे लेटर की लिमिट बैंक में ट्रांसफर करना चाहते हो, तो इस वीडियो को बिना स्किप करे कंटिन्यू देखते रहिए, क्योंकि इस वीडियो में गाइस मैं आपको फुल प्रोसेस बताने वाला हूँ कि किस प्रकार उस एप्लीकेशन का यूज करके आप अपने एक्सियो पे लेटर के लिमिट बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो, क्या चार्जेस लगते हैं और कितनी देर में आपका अमाउंट आपके बैंक में ट्रांसफर कर दिया जाता है। तो चलिए अभी चलते हैं एप्लीकेशन पर और आप लोगों को बताते हैं कंप्लीट प्रोसेस कि किस प्रकार से आपने उस एप्लीकेशन की मदद से अपने एक्सियो पे लेटर के लिमिट बैंक में ट्रांसफर करना है। तो उसके लिए गाइस आप लोगों ने आ जाना है सिंपली गूगल प्ले स्टोर पे। देखो सबसे पहले आपने आ जाना है प्ले स्टोर पे और प्ले स्टोर पे आने के बाद गाइस आपने एक एप्लीकेशन को सर्च कर लेना है, जो कि एप्लीकेशन का नाम है रिगी। देखो रिगी एप्लीकेशन की मदद से आप अपने एक्सियो पे लेटर के लिमिट बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो। अगर आपने इस एप्लीकेशन को पहले से यूज कर रखा हो तो पहले वाला तरीका आपने छोड़ देना है। जो नया प्रोसेस बता रहा हूँ, अगर आप लोग इसको फॉलो करते हो, इसको यूज करते हो तो हंड्रेड परसेंट अपने एक्सियो पे लेटर के लिमिट बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो। तो सिंपली आप लोगों ने इस एप्लीकेशन को कर लेना है डाउनलोड। एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद आपने सिंपली इसको ओपन कर लेना है। देखो एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद ओपन करने के बाद आपने इस पर सिंपली एक अकाउंट क्रिएट कर लेना है, जो कि अकाउंट क्रिएट करना काफी आसान है। तो आप लोग अपना मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी वगैरह एंटर करके एक अकाउंट क्रिएट कर लेंगे। देखो पहले आप लोगों को इस पर एक पेड ग्रुप क्रिएट करना होता था, उसके बाद इनकी टीम से उसको अप्रूव कराना पड़ता था, उसके बाद उस ग्रुप के लिंक पे आप पेमेंट एक्सेप्ट करके यानी कि एक्सियो वगैरह से पेमेंट करके उस पेमेंट को अपने बैंक में सेटल करवा सकते थे, जिसके लिए आपको दस परसेंट के चार्जेस देने होते थे। लेकिन अभी जो तरीका मैं आप लोगों को बता रहा हूँ इस पर सिर्फ आप लोगों को तीन परसेंट के चार्जेस देने हैं और चौबीस घंटे के अंदर आपका अमाउंट आपके बैंक में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। यानी कि अगर आप पहले वाला तरीका यूज करते थे या फिर यूज करते हो तो उस पर आपको दस परसेंट के चार्जेस लगते हैं, और जो अभी का तरीका मैं आप लोगों को बता रहा हूँ अगर आप लोग इसको यूज करते हो तो इस पर सिर्फ आप लोगों को तीन परसेंट के चार्जेस लगते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अगर आप लोगों को पेड ग्रुप वगैरह क्रिएट करना है तो वो भी जो है क्रिएट कर सकते हो माई प्रोडक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके। और यहाँ से गाइस आप लोग जो है अपना paid WhatsApp group, paid Telegram channel group वगैरह यहाँ से लॉन्च कर सकते हो, जिसपे कि आपको एक लिंक मिलता है, उस लिंक पे पेमेंट एक्सेप्ट करके उसके बाद उस पेमेंट को आप अपने बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो। लेकिन उसके लिए आपको दस परसेंट के चार्जेस देने होते हैं। तो यहाँ पे आपने कोई भी पेड ग्रुप वगैरह क्रिएट नहीं करना है, ठीक है। आपने सिंपली इस पर एक अकाउंट क्रिएट कर लेना है। अकाउंट क्रिएट करने के बाद सिंपली यहाँ पे देख सकते हो एक सेटिंग का ऑप्शन मिल रहा है, आपने सिंपली सेटिंग पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आप लोगों के सामने इस प्रकार के ऑप्शन आ जाएंगे, जो कि बाकी के विड्रॉ वगैरह के जो प्रोसेस है वो बाद में मैं आप लोगों को बताऊंगा। सबसे पहले इसमें आप लोगों को ये बताता हूँ कि आप यहाँ पे पेमेंट किस प्रकार से एक्सेप्ट करोगे। तो यहाँ पे देख सकते हो एक सुपर थैंक्स का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। तो आपने इस पर क्लिक कर देना। आप जैसे इस पर क्लिक करते हो उसके बाद आपको बिना किसी अकाउंट के, बिना किसी ग्रुप क्रिएट करे यहाँ पे आपको एक लिंक मिल जाता है। तो आपने इस लिंक को कॉपी कर लेना है, जो कि आपकी ये प्रोफाइल का सुपर थैंक्स का लिंक है। तो आपने सिंपली इस लिंक को कॉपी कर लेना है, ठीक है। इस लिंक को कॉपी करने के बाद गाइस आपने आ जाना है सिंपली किसी अपने क्रोम ब्राउजर पे आ जाना है, ठीक है।
और क्रोम में आने के बाद आपने सिंपली इस लिंक को ओपन करना है, तो जो कि इसके बाद आपके सामने इस प्रकार के ऑप्शन आ जाएंगे, जो कि यहाँ पे आपको अपना नाम एंटर करना होगा। आप चाहो तो अपना नाम एंटर कर सकते हो या फिर किसी का भी नाम एंटर कर सकते हो। तो यहाँ पे आपने नाम एंटर करना है, उसके बाद यहाँ पे email id एंटर करना है, उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर एंटर कर देना है। देखो यहाँ पे email id और मोबाइल नंबर जो भी आप एंटर कर रहे हो वो उस एप्लीकेशन के अकाउंट से बिल्कुल अलग होना चाहिए, यानी कि रेगी एप्लीकेशन में अकाउंट क्रिएट करने के टाइम आपने जो भी मोबाइल नंबर email id का यूज करा उस मोबाइल नंबर और उस email id को आपको यहाँ पे यूज नहीं करना है, ठीक है, वो डिफरेंट होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे अमाउंट एंटर करने का ऑप्शन आ रहा है, तो अमाउंट पे देखो आपको जितना भी अमाउंट ट्रांसफर करना है उतना अमाउंट एंटर करेंगे। लेकिन मेरे ख्याल से अगर आप फर्स्ट टाइम इस एप्लीकेशन को यूज कर रहे हो तो आपको कम से कम अमाउंट एंटर करना चाहिए, जैसे कि यहाँ पे एक हज़ार, दो हज़ार, मैक्सिमम तीन हज़ार रुपये से ज़्यादा की ट्रांजेक्शन आपको नहीं करना है। मेरे ख्याल से अगर आप फर्स्ट टाइम यूज कर रहे हो तो आपको दो हज़ार रुपये या फिर ढाई हज़ार की ही ट्रांजेक्शन करना चाहिए, जिससे कि अगर आपके सामने बाद में कोई प्रॉब्लम आए तो आपका जो ये अमाउंट सेफली आपके अकाउंट में रिफंड कर दिया जाए, ठीक है। तो यहाँ पे आप जो है नाम, email ID, mobile number enter करने के बाद अमाउंट एंटर करेंगे। उसके बाद आप नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद नेक्स्ट का ऑप्शन मिलता है, आपने नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। देखो आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, उसके बाद इस पे जो भी पेमेंट के ऑप्शन आप लोगों को मिलने वाले होंगे उसका ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ पे देखो कि अभी जो है करंट पे कौन कौन से ऑप्शन इस पे चल रहे हैं, जैसे कि वॉलेट वगैरह के ऑप्शन आ रहे हैं, ठीक है, यूपीआई एप्लीकेशन के ऑप्शन आ रहे हैं, और यहाँ पे नेट बैंकिंग, वॉलेट और यहाँ पे एक ईएमआई का ऑप्शन बताया जा रहा है। तो आपने सिंपली ईएमआई पे क्लिक कर देना है। आप जैसे ईएमआई पे क्लिक करते हो उसके बाद यहाँ पे देखो कि आपको जो है ये तो हो गए क्रेडिट कार्ड ईएमआई के ऑप्शन, ठीक है, जो कि इनसे आपको कोई भी मतलब नहीं है। लेकिन यहाँ पे देख सकते हो एक्सियो का ऑप्शन आ रहा है, जो कि अभी मेरे पास ये नॉट एलिजिबल करके आ रहा है, क्योंकि मेरे इस मोबाइल नंबर से एक्सियो पे लेटर का अकाउंट नहीं बना हुआ है, जिसके कारण यहाँ पे ये नॉट एलिजिबल बताया जा रहा है। लेकिन अगर आप अपना वो मोबाइल नंबर एंटर करते हो जिससे कि एक्सियो पे लेटर का अकाउंट बना हुआ है और उस पर लिमिट है, तो आपके सामने यहाँ पे एलिजिबल करके आ जाएगा, यानी कि एक्सियो पे लेटर को सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे आपने करना क्या है कि एक्सियो पे लेटर को सेलेक्ट कर लेना है, उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगी, तो आप जैसे ही ओटीपी वगैरह फिलअप कर देते हो उसके बाद आप लोगों के सामने ईएमआई टेनवर वगैरह सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाता है, तो आपने ईएमआई टेनवर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद गाइस आपको अपने फर्स्ट ईएमआई की पेमेंट तुरंत करनी होती है, यानी कि आप एक्सियो पे लेटर की लिमिट यूज करते हो तो उसकी जो भी फर्स्ट ईएमआई होती है उसकी पेमेंट आपको तुरंत करनी होती है। आप जैसे अपनी फर्स्ट ईएमआई की पेमेंट कंप्लीट कर लेते हो उसके बाद आपकी जो पेमेंट है वो सक्सेसफुली यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगी। देखो यहाँ पे पेमेंट कंप्लीट होने के बाद आपने कुछ नहीं करना है, आपके पास जैसे ही सक्सेसफुली का मैसेज आ जाए यानी कि नोटिफिकेशन आ जाए, आपने बैक आ जाना है रेगी एप्लीकेशन में। रेगी एप्लीकेशन पे आने के बाद आपने क्या करना है, दोबारा से सेटिंग पे क्लिक करना है। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो अर्निंग का एक ऑप्शन आ रहा है, आपने अर्निंग पे क्लिक कर देना। अब आप जो भी पेमेंट वगैरह करके रखोगे वो पेमेंट आपकी यहाँ पे शो होने लगेगी। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हो कि मेरे अकाउंट पे जीरो पॉइंट नाइन सिक्स पैसे पड़े हुए हैं, क्योंकि मैं पहले इस एप्लीकेशन को यूज करता था, अभी इस एप्लीकेशन को मैं यूज नहीं करता हूँ। लेकिन अगर आप लोग यूज करना चाहते हो, आप यहाँ से एक्सियो पे लेटर के लिमिट बैंक में ट्रांसफर करना चाहते हो तो आप लोग इस एप्लीकेशन को यूज कर सकते हो। तो आपका जो भी अमाउंट होता है, आप जो भी पेमेंट करते हो उस पर तीन परसेंट के चार्जेस पहले ही कट कर लिए जाएंगे और बाकी का जो अमाउंट है वो आपका यहाँ पे ऐड कर दिया जाएगा। तो अब यहाँ पे आपको करना क्या है, किस प्रकार से इस अमाउंट को विड्रॉ करना है, ठीक है। जो कि यहाँ पे देख सकते हो एक प्रोफाइल वेरीफाइड का ऑप्शन आ रहा है, जो कि सबसे पहले आपको यहाँ पे प्रोफाइल नॉट वेरीफाइड का ऑप्शन मिलेगा, तो आपने उस पर क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपना फुल नेम एंटर करना होगा, डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद पैन कार्ड का नंबर और पैन कार्ड की फोटो अपलोड करके यहाँ पे आपको अपनी प्रोफाइल को वेरीफाई कर लेना है। देखो जैसे ये काम आप कर लेते हो आपकी प्रोफाइल यहाँ पे वेरीफाई हो जाती है। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पे क्या करना है कि अपनी अकाउंट डिटेल ऐड करनी है, जो कि नीचे देख सकते हो ऐड बैंक डिटेल का ऑप्शन मिलेगा, आपने इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे आप लोगों ने जो है अपनी अकाउंट डिटेल वगैरह ऐड कर लेनी है। चाहो तो यूपीआई आईडी ऐड कर सकते हो या फिर आप अपनी बैंक अकाउंट डिटेल यहाँ पे ऐड कर सकते हो। देखो आपकी जैसे अकाउंट डिटेल यहाँ पे ऐड हो जाती है, आपने सिंपली इसको बैक कर लेना और उसके बाद आपकी यूपीआई आईडी और यहाँ पे जो भी बैंक आप ऐड करके रखते हो वो दोनों का ऑप्शन यहाँ पे आ जाता है। तो अब इसके बाद आपने क्या करना है कि यहाँ पे आपने इन सभी प्रोसेस को कंप्लीट कर लेना है, अपनी प्रोफाइल को वेरीफाई कर लेना है, यहाँ पे अकाउंट डिटेल ऐड कर लेना है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे आपके वॉलेट में जितना भी टोटल अमाउंट होता है वो यहाँ पे शो हो जाता है। और इस अमाउंट को विड्रॉ करने के लिए यहाँ पे देख सकते हो कि विड्रॉ का एक ऑप्शन आ रहा है, जो कि आपके इस वॉलेट में मिनिमम हंड्रेड रुपये होते ही आप इस अमाउंट को विड्रॉ कर सकते हो और चौबीस घंटे के अंदर ये अमाउंट आपके बैंक में ट्रांसफर कर दिया जाता है। तो आपका यहाँ पे जो भी अमाउंट है आप प्रोफाइल वगैरह वेरीफाई करके यूपीआई आईडी वगैरह ऐड करके जैसे ही विड्रॉ पे क्लिक करते हो वैसे ही आपका जो विड्रॉ है वो सक्सेसफुली लग जाता है और उसके बाद चौबीस घंटे के अंदर ये अमाउंट आपके बैंक में ट्रांसफर कर दिया जाता है। इसके अलावा अगर आपको अपनी अर्निंग यानी कि विड्रॉ हिस्ट्री वगैरह देखनी है तो सबसे नीचे आएंगे और विड्रॉल हिस्ट्री पे आप क्लिक करेंगे तो जितनी बार इस एप्लीकेशन से आप विड्रॉ लगाएंगे उसका ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हो कि मैंने कई बार इस एप्लीकेशन को यूज कर रखा है और कई बार मैंने यहाँ पे जो है ट्रांजेक्शन वगैरह कर रखा है और कई बार मैंने यहाँ से अपनी जो है लिमिट वगैरह ट्रांसफर कर रखा है। तो अगर आप लोगों को भी अपने Axio Pay Later के लिमिट बैंक में ट्रांसफर करना है तो आप लोगों ने एक बार इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके ट्राई कर लेना है और यहाँ से अपने Axio Pay Later की लिमिट बैंक में ट्रांसफर कर लेना है। बाकी अगर आप लोगों को कोई दिक्कत लगती हो तो भाई इस एप्लीकेशन को बिल्कुल भी यूज नहीं करना है। देखो अगर आपको सही लगता है तभी आपने यूज करना है, अगर आपको कोई प्रॉब्लम लग रही है तो आपने एप्लीकेशन को बिल्कुल भी यूज नहीं करना है, आपने वेट कर लेना है किसी अदर एप्लीकेशन पे Axio Pay Later का ऑप्शन आने तक। तो उसके लिए अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। जैसे किसी अदर एप्लीकेशन पे Axio Pay Later का ऑप्शन आता है वैसे मैं आप लोगों को बता दूंगा, जिसके बाद आप लोग अपने Axio Pay Later की लिमिट बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो।